नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताज़ा खबरों में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही rajasthan mausam vibhag व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार कि मौसम में जो फिर से अलर्ट हो चुका है। अब राजस्थान में मानसूनी बारिश का दौर है जो शुरू हो गया है। कहीं पर मध्यम बारिश तो कहीं पर भारी बारिश की संभावना बनी हुई है। अगर बात करें दोस्तों तेईस जुलाई की, तो तेईस जुलाई को संपूर्ण राजस्थान में मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। जबकि पश्चिम राजस्थान की बात करें दोस्तों, मौसम में जो बहुत ही कमजोर स्थिति में बना हुआ है, कुछ ही जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। पश्चिम राजस्थान में करना होगा बारिश का इंतजार। पूर्वी जिले दोस्तों अलर्ट जारी कर रखे हैं, यानी निम्न व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। दोस्तों 24 जुलाई की जो स्थिति बनी है, संपूर्ण राजस्थान में येलो अलर्ट जारी कर रखा है, यानी निम्न से मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है। जबकि बात करें दोस्तों पश्चिम राजस्थान में, तो पश्चिम राजस्थान में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। पूर्वी जिले दोस्तों अलर्ट जारी कर रखा है, यानी भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है मौसम विभाग के अनुसार। तो जान लेते हैं दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार किस प्रकार मौसम रहने वाला है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखे इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार जानेंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप जानते हैं इस चैनल के माध्यम से एकदम सटीक जानकारी दी जाती है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मौसम विभाग के अनुसार मौसम है जो किस प्रकार रहने वाला है।
बात कर लेते हैं इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जान लेते हैं दोस्तों मौसम में जो किस प्रकार बना हुआ है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है। तो जान लेते हैं दोस्तों तेईस जुलाई की जो स्थिति है जो किस प्रकार बनी हुई है। साथ ही साथ जानेंगे दोस्तों चौबीस जुलाई की इन दोनों डेटों में जो स्थिति बनी हुई है जो किस प्रकार बनी हुई है मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे दोस्तों जिले बाय जिले। तो दोस्तों जान लेते हैं मौसम विभाग के अनुसार संपूर्ण राजस्थान में ही निम्न से भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है। जबकि बात करें दोस्तों पूर्वी राजस्थान की, तो पूर्वी राजस्थान में ऑरेंज अलर्ट जारी कर रखा है, यानी निम्न से भारी बारिश की संभावना बनी हुई है। जबकि बात करें दोस्तों पश्चिम राजस्थान की, तो पश्चिम राजस्थान में मध्यम व निम्न बारिश की संभावना बताई जा रही है, क्योंकि दोस्तों पश्चिम राजस्थान में बारिश का करना होगा इंतजार। तो दोस्तों जान लेते हैं पूर्वी जिलों की, तो झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, जयपुर आदि जिले दोस्तों ये जिले सुबह से अलर्ट रह सकते हैं, यानी निम्न व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। वहीं बात करें दोस्तों बारा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, राजसमंद, पाली, उदयपुर, भीलवाड़ा आदि जिले दोस्तों इन जिलों में मध्यम व निम्न बारिश की संभावना बताई जा रही है। दोपहर बाद मौसम अलर्ट रह सकते हैं। तो जान लेते हैं दोस्तों पश्चिम राजस्थान में मौसम है जो बहुत ही कमजोर स्थिति में बना हुआ है, यानी जोधपुर और बाड़मेर, जालौर, चूरू इन जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। हनुमानगढ़, श्री गंगानगर और इधर से जैसलमेर, बीकानेर ये मौसम में जो बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, निम्न बारिश हो सकती है दोस्तों। अब जान लेते हैं कि चौबीस अगर 24 जुलाई की बात करें दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार किस प्रकार मौसम बना हुआ है जान लेते हैं डिपार्टमेंट के अनुसार, क्योंकि दोस्तों पश्चिम राजस्थान में क्या मौसम बदला है या पूर्वी राजस्थान में, तो जान लेते हैं दोस्तों संपूर्ण राजस्थान की बात करें दोस्तों पूरे राजस्थान में येलो अलर्ट जारी कर रखा, लेकिन दोस्तों पूर्वी जिलों में तो येलो अलर्ट यानी गहरे काले बादलों के साथ निम्न व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। जबकि दोस्तों पश्चिम राजस्थान में मौसम में जो बहुत ही कमजोर बना हुआ है, यानी कुछ जिलों में हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है। बात करें जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, चूरू, इधर से हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, जैसलमेर, बीकानेर, इन जिलों में मौसम में जो बिल्कुल साफ रहने वाला है और कुछ जिलों में हल्की बारिश की संभावना बताई जा रही है। जबकि बात करें दोस्तों कुछ जिलों में मौसम में जो दोपहर बाद अलर्ट रह सकता है, जैसे जोधपुर, बाड़मेर, इन जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं बात करें दोस्तों झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, जयपुर, इन जिलों में मौसम में जो दोपहर बाद अलर्ट रह सकता है, यानी मौसम में जो दोपहर बाद परिवर्तन आ सकता है और कुछ जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। मौसम में जो ज़्यादातर जिलों में साफ रह सकता है, कुछ जिलों में छाने की संभावना बनी हुई है। बारा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, राजसमंद, पाली आदि जिले दोस्तों ये जिले सुबह से ही कुछ जिलों में छा सकते हैं और कुछ जिलों में मध्यम व निम्न बारिश की संभावना बनी हुई है। बात करें दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार इधर से गुजरात से सटे हुए जिले दोस्तों ऐसे बारा, कोटा, बूंदी, झालावाड़ आदि जिले दोस्तों इन जिलों में तेज तूफान आने के साथ साथ निम्न व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। अगर rajasthan mausam vibhag के अनुसार कोई भी न्यूज अपडेटिंग आएगी तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे इस चैनल के माध्यम।